चुमीनू का बाप है न, वो कभी-कभी मेरे लिए बिस्किट लाता है, शेहत से ज्यादा मिठे और कपास की तरह नरम, मुह में रखते ही खुल जाते हैं, अल्ला जानी कौन सी दुकान से लाता है, मैं तो ने चुपा के रख देती। जब दिल करता है, दो चार निकाल के खा जाती है, आज चाय के साथ तुम्हें भिखिलाओंगी, चाय तियार हो गए होगी, मैं लाती हूँ अम्मा अप का जा रही हो, बिस्किट लेने जा रही हूँ कितने नंबर आये थे तुमारे? के फिर मुझ से दीवा ना आये ना आये जैसे शाहों का शाह, दो के आगे चार लगा, रांजे शाह की रानी, तीन घरों में काला पानी कब है गुरु अन्दाजी? पहले कभी नहीं कहला? नहीं जो गेम खेलता उसको तो सब मालूम होता है, कब नंबर निकलेंगे, कब अलान होंगे खेलना भी आता है? सीख जाँगा? हाँ, दिल में तलब हो तो बंदा सीख ही जाता है मोटा मोटा तो मैं सिखा दूँगा, बाकी चालीस पचास हजार हारेगा तो खुद ही सीख जाएगा वैसे है कहां का, कैसर कलां का तो नहीं लग रहा यहां का नहीं हूँ, इदर से गुजर रहा था तो सोचा मैं भी किसमत अजमा लूँ आठ और अठारा खेलेगा इस बार, हजार आठ पे लगा दे, दो हजार अठारा पे जीत गिया तो कितने मिलेंगे? आठ पे लाख और अठारा प्यासी, दोनों लग गे तो एक लाख अशी तेरा सोच मत लगा दे जो खेलता है वो ही जीतता है और जो जीतता है ना वो ही सिक अंदर होता है एक दिन बाद कुरान दाजी है एक लाग सत्तर तिरी जेपे अभी तो एक लाग स्ती थे तो दस अजार मेरा कमिशन भी तो होगा ना जिस दुकान से पर्ची लेगा उसको कमिशन नहीं देगा ये नमबर लगेंगे तो सही ना ऐसे लगेंगे जैसे भीगे परिंदे को करण लगता है सोच मत दस मिड़ बाद सेल बंद हो जाएगी इस पर अपना नाम और जिन नमबरों पर खेलना वो लिखते है इदर जुम्मे को नौ बजे कुरान दाजी है यही आजाना